भारत के दिग्जच क्रिकेटर संजय बांगल के बेटे को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है उनके बेटे के हार्मोनल टांसवर्मेशन के बारे में बताया जा रहा है करीब 10 महीने चली प्रॉसेस के बाद आरियन के अब अनाया बनने की जानकारी सामने आ रही है भारत के पूर्व क्रिकेटर संजय बांगल के बेटे आरियन का एक वीडियो सोशल मीडिया पर छाया हुआ है जिसके जरीये उसके बारे में एक दिल्चस्प बात का पता चलता है ये वीडियो उसके हार्मोनल ट्रांस्फॉर्मेशन जर्नी का है सीधे शब्दों में कहें तो सामने आए वीडियो से बांगल के बेटे आरियन के लड़का से लड़की बनने के बारे में पता चलता है आरियन बांगर ने इस वीडियो को अपने इंस्टग्राम पर पोस्ट किया जिसमें उसकी विराट, धोनी और अपने पिता के साथ की ही तस्वीरे तो है ही साथ ही हॉर्मोनल ट्रांस्फोर्मेशन के बाद की भी कुछ तस्वीरे हैं सरजरी के दस महीने बाद आरियन अब अनाया बन चुका है आरियन बांगर भी अपने पिता की तरह क्रिकेटर है, वो बाइहाद का बल्लिबाज है और एक लोकल क्रिकेट क्लब इसलाम जिम खाना के लिए क्रिकेट खेलता है इसके अलावा उसने लिस्टरशेर में हिंकले क्रिकेट क्लब के लिए भी धेर सारे रन बनाए है लड़की में ट्रांस्वर्म होकर मतलब आरियन अब अनाया बन कर खुश है उसने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट में लिखा कि क्रिकेट खिलने के अपने सपने को साकार करने के लिए मैंने कई त्याग किये लेकिन इस खेल के अलावा भी एक जर्णी है जो की मेरे खुद की खोच से जुड़ी है मेरी ये यात्रा आसा नहीं रही लेकिर इसमें मिली जीत मेरे लिए दूसरी सारी चीजों से बड़ी है अनाया फिलहाल इंग्लैंड के मैंचेस्टर में रहती हैं वो वहाँ एक काउंटी क्लब के लिए क्रिकेट भी खेलती है हलाकि दावे से ये नहीं कहा जा सकता कि वो वहाँ किस क्रिकेट क्लब का हिस्सा है लेकिन उसके इस्टाग्राम रील से पता चलता ही कि उसने वहाँ खेले एक मैच में 145 अनका भी स्कोर किया है अब जैसे ये खबर सोशल मीडिया पर वाइरल हुई लोगों ने तरह तरह से रियक्शन देने शुरू कर दिये कुछ लोगों ने कहा कि संजबांगर ने अपने बेटे को खो दिया कुछ लोगों ने कहा कि भारत को शायद एक उभरता हुआ सतारा क्रिकेट में मिल सकता था बट अब ऐसा नहीं हो पाएगा कुछ लोगों ने आरियन के इस डिसीजन का सम्मान किया उन्होंने कहा कि ये जो प्रॉसेस है ये जो जूर्नी है ये हर किसी के लिए आसान नहीं होती और सबसे पहले सोसाइटी एक्सप्ट करें उससे पहले आप खुद इस चीज को एक्सप्ट करो आपने बहुत ब्रेव डिसीजन लिया है कि आपने इस चीज को एक्सप्ट किया और अब धीरे-धीरे समाज और पूरा देश भी इस चीज को एक्सप्ट कर लेगा आरियन के अनाया बनने की कहानी को इंस्पिरिशनल बताकर शेयर भी कर रहे हैं आप लोगों की क्या राया है इस बारे में आप कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं